नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, वेलकम है आप सभी लोगों का। हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? Free online classes by Gudiya Keshari and active Gudiya के चैनल में मैं gudiya keshari एक बार फिर से तहे दिल से आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ, आप सभी लोगों का अभिनंदन करती हूँ। आज की क्लास में जो हम पढ़ रहे थे गाइस, बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारा टॉपिक चल रहा था कंप्यूटर की क्लास में। कंप्यूटर की क्लास में जो हम पढ़ रहे थे वो था output device. Output device में हम पढ़ रहे थे printer. हमने बात की printer कितने प्रकार के होते हैं, तो printer दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? एक होता है इम्पैक्ट, एक होता है नॉन इम्पैक्ट। impact printer वो होता है जो क्या होता है, नॉइजी होता है, यानी खटर पटर की आवाज़ करने वाला। और नॉन इम्पैक्ट जो आजकल हर दुकान में हर जगह जो चल रहा है, लेजर printer वगैरह ये सब होते हैं, ठीक है। तो मैंने जो टॉपिक पढ़ा रही थी वो आपका impact printer था, ठीक है। हम बात कर रहे थे कंप्यूटर की क्लास में, सॉरी कंप्यूटर की क्लास चल रही है ना आपकी, कंप्यूटर की क्लास में हम जो पढ़ रहे थे printer, और printer में हम पढ़ रहे थे impact printer. Impact printer के बारे में मैंने आपको बताया, printer इसमें दो तरीके के होते हैं। एक printer होता है जो कैसा होता है, करेक्टर बाय करेक्टर, यानी एक एक अक्षर को छापता है। दूसरा क्या होता है, लाइन छापता है, एक बार में एक लाइन छापता चला जाएगा। और जो आपका, अ, नॉन impact printer होता है वो एक समय में एक पेज को छापने का काम करता है, ठीक है। तो इसमें मैंने बताया था करेक्टर वाले में मैंने बताया था दो होते हैं, एक होता है करेक्टर यानी एक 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 अक्षर को छापने वाला होता है, और दूसरा होता है एक एक लाइन को छापने वाला होता है। करेक्टर में दो होते हैं, एक होता है डी एम पी यानी डॉट मैट्रिक्स printer, जिसके बारे में हमने बात की थी कल। जितने भी गवर्नमेंटेड जॉब होते हैं, जितने भी गवर्नमेंटेड ऑफिस वगैरह होते हैं, वहाँ पे यही printer का यूज किया जाता है, ठीक है। डीएम ऑफिस में डीएम का जो भी सूचना निकलता है या फिर हमारा हाई स्कूल इंटर बीए का जो भी सर्टिफिकेट बनता है उस पर जो प्रिंट किया जाता है वो डीएमपी ही होता है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंट। क्योंकि आप इसे अगर जूम करोगे ना तो जूम करने पे आपको क्या दिखाएगा, डॉट डॉट डॉट, यानी डॉट के द्वारा ये प्रिंट हुआ रहता है, ठीक है। इसकी इंक इतनी अच्छी होती है जो सालों साल चलती है, तीस तीस साल तक, तीस तीस साल तक क्या होते हैं वो, वो इंक छपी की रहती है, छपी की छपी रहती है, वो कभी क्या होती है, इरेज नहीं होती। अब आप देख लो घर के जो अपना खतौनी होता है या फिर घर के जो हमारे, आ, जो जायदाद के कागज़ होते हैं वहाँ पे जो प्रिंट किया जाता है वो प्रिंट अगर तीस साल तक, चालीस साल तक, पचास साल तक क्या होता है, वैसी की वैसी प्रिंट रहती है, ठीक है। तो वो सब किसके द्वारा छपे होते हैं, तो डी एम पी यानी डॉट मैट्रिक्स प्रिंट के द्वारा छपे होते हैं। दूसरा जो आता है इसमें होता है daisy wheel printer. Daisy wheel printer, ठीक है। तो हमने डीएमपी तो पढ़ ही लिया है, डॉट मैट्रिक्स printer जितने भी सरकारी विभाग में यूज किए जाते हैं वो आपका डीएमपी ही रहता है। चाहे आप कचहरी में चले जाओगे तो कचहरी में भी देखोगे, कचहरी के बाहर जो बैठे रहते हैं टाइपराइटर बहुत सारे लेके चीज़ टाइप करने के लिए, तो वो यहीं पे आपको खटर पटर की आवाज़ करने वाला डीएमपी होता है। सरकारी विभाग में जाओगे डीएमपी वाले ही दिखाई देंगे। आप डीएम ऑफिस में चले जाओ वहाँ पर भी आपको दिखाई देंगे। हम हाई स्कूल का मार्कशीट हो गया, हमारा जो घर के कागजात होते हैं या जो भी एफआईआर वगैरह दर्ज करवाते हैं, वैसे जो प्रिंट निकाला जाता है वो डीएमपी का ही यूज होता है। कुल मिला के कह सकते हो गवर्नमेंटल जॉब में डीएमपी printer ही रखा जाता है। क्यों? क्योंकि इसकी इंक कैसी होती है, बिल्कुल बेस्ट क्वालिटी की होती है, सालों साल चलने वाली होती है, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे इसी character printer में आज जो नंबर चलेगा वो रहेगा daisy wheel printer. Daisy wheel printer में क्या है खासियत, क्या है, कैसे यूज करते हैं। फिर इसके बाद हम पढ़ेंगे लाइन printer, जो एक बार में क्या करता है, एक लाइन को प्रिंट करता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो गाइस हम बात कर रहे थे डीएमपी के बारे में। डीएमपी क्या होता है, सरकारी विभाग में आ, क्या नाम है, सरकारी विभाग में यूज करने वाला क्या होता है, printer होता है। जितने भी सरकारी विभाग रहेंगे वो आपके क्या होंगे, इसमें प्रिंट होंगे, राइट। तो अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। आगे क्या है, डीएमपी के बाद हम आज जो पढ़ने वाले हैं वो है Daisy wheel printer. कौन सा printer? तो Daisy wheel printer के बारे में आज हम बात करेंगे। तो Daisy wheel printer पढ़ने से पहले हम पूछेंगे आपसे एक सवाल, यानी कि हमारी जो चलेगी वो रहेगी पहेली। एक पहेली होगी, फिर इसके बाद इस क्वेश्चन को पूछने के बाद मैं आपको इसका आंसर बताऊंगी लास्ट में। तब से पहेली क्या है, ठीक है। आई होप सब कुछ क्लियर हो रहा होगा, सब कुछ दिखाई दे रहा होगा ना। क्वेश्चन ये है, ऐसा रूम, ऐसा रूम जिसकी जिसकी खिड़की ना दरवाजा, ऐसी कौन, ऐसा कौन सा रूम है जिसकी ना तो खिड़की होती है और ना तो दरवाजा होता है, तो बताओ क्या है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि ऐसा कौन सा रूम है जिसके अंदर ना तो खिड़की होती है ना दरवाज़ा होता है, मगर फिर भी उसे रूम कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको बताना है गाइस, ठीक है। कौन सा ऐसा रूम जिसकी ना तो खिड़की है और ना क्या है दरवाज़ा है, तो क्या वो कौन सा रूम है, उसे रूम ही कहते हैं, ठीक है। कौन सा रूम कहते हैं अब ये आप बताओगे आंसर, ठीक है। तो ये रहा क्वेश्चन, ठीक। अब अब चलते हैं character printer में हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो हम पढ़ने वाले हैं daisy wheel printer. Daisy Daisy wheel printer. क्या है ये? Daisy wheel printer. Daisy wheel printer की बात की जाए तो Daisy, जैसे नाम से पता चलता है Daisy किसे कहते हैं। आपने, हमने बचपन में पढ़ा है और हम बच्चों को पढ़ाते हैं तो उसमें आपने देखा भी होगा, एक फूल होता है Daisy, है ना, जैसे लोटस होता है, लिली होता है, तो उसमें एक फूल होता है Daisy. Daisy का अगर हिंदी अर्थ देखा जाए तो होता है गुलबहार। गुलबहार का एक फूल होता है, किस तरीके का होता है? इस तरीके का होता है, जिसमें ढेर सारे क्या होते हैं, पत्तियाँ निकली होती है इस तरीके से। तो यही Daisy wheel, Daisy मतलब क्या होता है? Daisy मतलब होता है गुलबहार के फूल वाला, यानी पहिया वाला क्या होता है? printer. इसमें क्या होता है, एक गुलबहार का printer होता है। गुलबहार मतलब गुलबहार की तरह, ठीक है। Daisy नाम का एक फूल होता है जिसकी हिंदी में क्या कहते हैं? गुलबहार कहते हैं। तो ऐसे ही एक पहिया लगा होता है, इसमें ढेर सारा चक्र लगा होता है। आप देख भी रहे हो कि इसमें क्या होता है, तो इसमें ढेर सारा चक्र लगा होता है और इसी चक्र के किनारे किनारे इस पे छपे होते हैं क्या, छपे होते हैं इस पे करेक्टर। जैसे इसी में, इसी ढेर सारे पहिए में छपा होता है, किसी में छपा होता है ए, किसी में छपा होता है बी, किसी में छपा होता है सी, किसी में छपा होता है डी। इसी में आपका छोटी बी सी डी में ए, छोटी ए बी सी डी में बी, इसी में छोटी बी सी डी में सी, इसी में आपका वन, इसी में आपका टू, इसी में आपका थ्री, इसी में किसी में के, इसी में खई में किसी में खे, किसी में गे, ठीक है, किसी में आपका एट दी रेट का सिंबल, डॉलर का सिंबल, यानी कि ढेर सारे इसमें क्या होते हैं, पहिया लगे होते हैं, ढेर सारे चक्र लगे होते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें हर एक करेक्टर का प्रिंट इसमें छपा होता है। आप जैसे ही इसे मतलब टाइप करते हो, जैसे ही आप काम करते हो, यह पहिया घूमने लगता है। अब मान लो आप printer से कुछ प्रिंट करने के लिए आपने आप दबाया ए, तो क्या होगा, पहिया बहुत तेजी के साथ घूमेगा और घूमता हुआ ए जहाँ पे भी रहेगा, मान लो ये आपका पेज है, ठीक है, आपने दबाया ए तो वो चक्र जो है आपका, ये पहिया है Daisy का, ये घूमना स्टार्ट होगा और ए जहाँ होगा वो टाइप कर देगा ए, ठीक है। फिर आपने कुछ भी किया राम, तो घूमेगा, पहले आर को टाइप करेगा, फिर आपने दबाया ए तो फिर ए को, यानी एक बार में एक करेक्टर को प्रिंट करेगा कौन, ये भी। लेकिन इसमें क्या होता है, पहिया घूमता रहता है और वे अक्षरों को क्या करता रहता है, वन बाई वन करके प्रिंट करता रहता है। इसमें पहिया तेजी के साथ घूमता है। उसमें क्या होता है, खटर पटर की आवाज़ होती है, इसमें भी खटर पटर की आवाज़ होती है। उसमें एक एक अक्षर टाइप करता हो करता जाता है, लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें आपका टाइप करने के लिए ये आपका पहिया जो होता है घूमता है और जहाँ इसमें क्या होता है, पहिया घूमता है और जो भी करेक्टर आप दबाते हो वही करेक्टर को ले जाके वहाँ पे छाप देता है, यही काम करता है, ठीक है। तो इसे किसने बनाया था, तो इसे बनाया था जापानी कंपनी वालों ने, ठीक है। पहला बन के आया था। थोड़ा सा आप Daisy व्हील के बारे में लिख लो। Daisy व्हील क्या है, तो Daisy व्हील आपका impact printer है। कौन सा printer है, तो याद रखना, मैं यहाँ लिख दे रही हूँ। Daisy व्हील जो है आपका, ये आपका impact printer है।
impact printer है, ठीक है। कैसा printer है? तो ये आपका impact printer है या स्लो printer है, ठीक है। स्लो मतलब धीरे धीरे छापता है कोई चीज़, ये नहीं कि आपका जैसे आज के युग में जो हम printer यूज करते हैं वह एक बार में एक पेज छापता है, है ना, फटाफट मिनटों में ही क्या होता है, प्रिंट कर देता है। लेकिन ये आपको प्रिंट तो करता है मगर कैसे करता है, स्लो काम करता है, ठीक है। और ये एक समय में एक अक्षर को छापता है, यानी one character print one times, ठीक है। यानी कह सकते हो आ, ये आपका वन टाइम वन करेक्टर, ठीक है। एक समय में एक करेक्टर को ये क्या करता है, तो ये एक समय में एक करेक्टर को ही प्रिंट करता है, ठीक है। और ये कब लॉन्च हुआ था, लॉन्च करने की बात की जाए तो ये 1980 में ही लॉन्च हो गया था। कब लॉन्च हुआ था, तो ये आपका <coughs> सॉरी ये 1980 में ही लॉन्च हो गया था। किसके लिए फर्स्ट किया था, कमर्शियल, कमर्शियल के लिए यूज किया गया जाने लगा था, यानी कई कामों के लिए, कमर्शियल पर्पज, कमर्शियल पर्पज, ठीक है। कमर्शियल पर्पज के लिए प्रिंट होने वाला क्या था, printer था। कौन आपका, तो Daisy wheel printer. क्लियर है, I hope चीज़ें क्लियर होंगी, है ना। आ जाओ और पढ़ते हैं Daisy व्हील का। थोड़ा सा आप चाहे तो लिख सकते हो इसके बारे में, अगर आप लिखना चाहते हो डिफिनेशन तो मैं थोड़ा सा हट जा रही हूँ, पहले अगर आप नोट करना चाहते हो तो आप नोट भी कर लेना, ठीक है। चलो अब मैं थोड़ा सा इसका डिफिनेशन लिखवा देती हूँ, किसका, Daisy wheel printer का, आप चाहे तो लिख लो। Daisy wheel printer का अगर डिफिनेशन में लिखवाने की बात करूँ तो आपका यहाँ लिखवा दे रही हूँ, ज़्यादा अच्छा रहेगा। Daisy व्हील का हो जाएगा daisy wheel, daisy wheel printer, daisy wheel printer, hmm daisy wheel printer is a character printer, यानी एक एक करेक्टर को, character printer यानी एक एक करेक्टर को प्रिंट करने वाला क्या होता है, printer होता है। That use a printing elements called a daisy wheel प्रिंट, ठीक है। आई होप क्लियर होगा, कहीं कोई प्रॉब्लम होगी नहीं इसमें, ठीक है। दोनों क्या होता है, Daisy wheel की बात कर लो चाहे आप इसकी बात कर लो, किसकी, चाहे Daisy wheel की बात कर लो चाहे डीएमपी की ही बात क्यों ना कर लो, ठीक है। तो ये एक एक क्या करता है, एक एक अक्षर को, एक एक लेटर को, एक एक करेक्टर को, ठीक है, क्या करता है, प्रिंट करता है। और इसकी स्पीड पूछ ले तो, तो इसकी अगर स्पीड पूछेगा तो ये याद रखना, स्पीड है इसकी 20 से 80, ठीक है, 20 से 80 करेक्टर पर सेकेंड, एक सेकेंड में 20 से 80 सेकेंड तक प्रिंट करने की इसकी क्या होती, इसकी क्षमता होती है, ठीक है। पर ये है आ, क्या कहते हैं, ये मोर एक्सपेंसिव है। मोर एक्सपेंसिव मतलब ये ज़्यादा महंगा होता है किसके अकॉर्डिंग, तो ये आपके डीएमपी के अकॉर्डिंग मोर एक्सपेंसिव होता है। क्वालिटी लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो आप। ये क्या होता है, तो ये मोर एक्सपेंसिव होता है, एक्सपेंसिव यानी ये आपका अधिक खर्ची मतलब महंगा मिलता है किसके अकॉर्डिंग, तो आपके उस वाले क्या नाम है डीएमपी printer के अकॉर्डिंग। ये क्या होता है, तो एक तरीके से आपका पहिया नुमा एक स्टिक लगी होती है, यह एक टाइपराइटर की तरह होता है जिसके पीछे हथौड़ा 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 होता है जो आपका पहिया घूमता रहता है, ठीक है, पहिया घूमता रहता है। जैसे आपने ए दबाया तो पीछे एक क्या होता है, हथौड़ा लगाता है, हैमर रहता है और वो उस पर क्या करता है, वार करता है। तो वार करता है तो वो जाके डायरेक्ट कहाँ छपता है, आपके पेज पे मारता हुआ प्रिंट करता है। ये इसके अंदरूनी का काम होता है, फिलहाल इतना आप जान लो, ठीक है। ये क्या करता है, तो वन टाइम में वन लेटर को ये प्रिंट करने का काम करता है, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका daisy wheel printer. I hope चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, है ना। चीज़ें क्या हो गई होंगी, तो क्लियर हो गई होंगी। Daisy wheel समझ में आया। Daisy wheel क्या होता है, एक गुलमोहर का फूल की तरह एक printer होता है, इसमें एक पहिया लगा होता है और हर एक पहिए पे क्या होता है, कुछ ना कुछ करेक्टर होते हैं। जब हम, और इसके पीछे हर हर एक करेक्टर के पीछे हैमर लगा होता है। हैमर मतलब हथौड़ा। हमें कोई चीज़ टाइप करें, जैसे हमें राम टाइप करना है तो घूमेगा पहिया बहुत तेज़ी के साथ और आर जहाँ लिखा रहेगा उसके पीछे वाला हथौड़ा उस पर बीट करेगा, पीटेगा और वो डायरेक्ट क्या करेगा, कागज़ पे जाकर छाप देगा, ठीक है। तो ये काम इसमें होता है, किसमें, आपका Daisy wheel printer में। आई होप चीज़ें क्लियर हो रही होंगी, ठीक है। तो Daisy wheel printer आपका क्लियर हो गया। आपका क्या क्या क्लियर हुआ, तो character printer आपका क्लियर हो गया। character printer में आपने अभी तक जो पढ़ा है वो है डीएमपी और Daisy wheel printer. ये क्या करता है, एक बार में एक अक्षर को ही छापता है। कल की क्लास में जो हम सीखेंगे वो रहेगा लाइन printer, यानी एक बार में एक लाइन को प्रिंट करने वाला, ठीक है। कौन कौन से printer होते हैं, चैन printer और ड्रम printer, ठीक है। इसके बाद जो हम पढ़ेंगे वो आपका रहेगा नॉन impact printer. ठीक है, printer वाला टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जैसे इनपुट डिवाइस में आपका माउस और कीबोर्ड इंपॉर्टेंट होता है, उसी प्रकार output device में आपका ये क्या नाम है मॉनिटर और printer क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और भी चीज़ें हैं, प्लॉटर है, प्रोजेक्टर है, इनके बारे में भी बताऊंगी मैं आपको, डोंट वरी। मिलते हैं हम नेक्स्ट की नेक्स्ट क्लास में, तब तक हाँ आपको पहेली का आंसर दे दूँ, है ना। मैंने आपसे पहेली का पूछा था कि ऐसा कौन सा रूम है जिसमें न तो दरवाज़ा होता है और न तो खिड़की होती है, पर फिर भी उसे रूम कहते हैं, है ना। वह कौन सा रूम है, तो इसका आंसर है मशरूम। इसका आंसर है मशरूम। देखो इसमें भी क्या लगा हुआ, रूम लगा हुआ है ना, लेकिन इसमें न तो खिड़की है और न तो क्या है, दरवाज़ा है। ठीक है, तो ये आपके पहेली का आंसर है। आई होप क्लास आपको पसंद आया होगा, तो क्लास को लाइक करना, क्लास को शेयर करना और हाँ पहली बार क्लास पे हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ओके बाय बाय, और नए टॉपिक और नई नई चीज़ों के साथ। Okay bye bye, see you.